नमस्कार दोस्तों, तो 5 अगस्त को दोपहर 12 से 1 बजे के बीच Ayodhya में ram mandir के लिए Bhumi Pujan का काम पूरा हो जाएगा और उसके साथ ही ram mandir के निर्माण का सिलसिला भी शुरू हो जाएगा। मंदिर कहा जा रहा है कि 2.5 से 3 साल में बनेगा, यानी कि 2022 के उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव से पहले बहुत संभव है कि मंदिर का निर्माण पूरा नहीं हो पाए। अलबत्ता 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले तो हर हाल में ram mandir बन ही जाएगा, इतना तय है। लेकिन हम आज बात करेंगे मंदिर के राजस्थान कनेक्शन को लेकर और उससे जो मेरे अनुभव जुड़े रहे हैं 1995 से लेकर अब तक के, उन अनुभवों को मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। बड़े दिलचस्प अनुभव हैं ये, तो मैं आपको ये बताना चाहूँगा। ram mandir के लिए दरअसल 1989 में जब राजीव गांधी ने शिलान्यास की इजाज़त दी थी, तब से ही विश्व हिंदू परिषद ने ram mandir के लिए पत्थर जुटाने का काम शुरू कर दिया था। इसके लिए विश्व हिंदू परिषद के लोग कहाँ आए? राजस्थान। हम राजस्थान कनेक्शन की बात कर रहे हैं मित्रों। राजस्थान में कहाँ आए? भरतपुर के बंसी पहाड़पुर इलाके में। बंसी पहाड़पुर के इलाके में क्यों आए? क्योंकि यहाँ का सैंडस्टोन, या जिसे पिंक स्टोन भी कहा जाता है या सॉफ्ट स्टोन भी कहा जाता है, उससे दुनिया भर के मंदिर बने हैं। अक्षरधाम का मंदिर बना है। जिस सुप्रीम कोर्ट ने ram mandir के पक्ष में फैसला दिया, वो भी सुप्रीम कोर्ट इसी सैंडस्टोन पिंक स्टोन से बना है। राष्ट्रपति भवन बना है, संसद भवन बना है, दिल्ली और आगरा का लाल किला बना है, यहाँ तक कि जामा मस्जिद भी इसी सैंडस्टोन से बनी है। तो 1989 से पत्थर भेजने का काम शुरू हुआ और ये पत्थर सीधा भेजा गया Ayodhya. वहाँ 1991 में जब पर्याप्त मात्रा में पत्थर इकट्ठा हो गया तो पत्थर तराशी के लिए कार्यशाला शुरू हुई रामसेवकपुरम में, कारसेवकपुरम में, जहां आपने Ayodhya जाकर कई बार देखा होगा। शुरू में 8 कारीगर यहां से भेजे गए थे, जिसमें से 4 अकेले राजस्थान के थे। तो एक राजस्थान कनेक्शन। दूसरा, हाँ, बंसी पहाड़पुर का एक दिलचस्प किस्सा मैं आपको सुनाता हूँ कि वहाँ पर मैं गया। मैं उस समय आज तक चैनल में काम करता था जो 20 मिनट का था और Doordarshan के मेट्रो चैनल पर आया करता था। तो वहाँ मैंने स्टोरी की कि कैसे ram mandir के लिए पत्थर तराशी का काम किया जा रहा है, कैसे इतने बड़े पत्थर 12 फीट लंबे, 14 फीट लंबे, 16 फीट लंबे, 18 फीट लंबे और 4 से 6 फीट व्यास के पत्थर सिर्फ बंसी पहाड़पुर में मिलते हैं और ऐसे बड़े पत्थरों के ही पिलर या खंबे मंदिरों के खड़े किए जाते हैं। जैसा कि आपने देखा कि ram mandir का जो भूतल है और पहला दूसरा तल है, उसके लिए 106 और 106 212 पत्थर अभी तक पिलर खंबे तैयार हो चुके हैं। खैर वो बात अलग है, लेकिन मैंने वहाँ जाकर खनन मजदूरों की स्थिति देखी।
बिल्कुल एक दो लोगों के मैं घर गया, सांस ऐसी चल रही थी, बिल्कुल एक एक हड्डी छाती की दिख रही थी, पेट बिल्कुल अंदर धंसा हुआ था, चेहरा बिल्कुल सूख गया था। मैंने पूछा उम्र क्या है, तो मुझे लगा उम्र 60-65 से नीचे क्या होगी, पता लगा 35-40 साल की उम्र है। तो ज़्यादातर लोग इसी उम्र के थे और उन सबको सिलिकोसिस नाम की भयंकर बीमारी थी। इसका कोई इलाज राज्य सरकार की तरफ से नहीं था, इसका कोई इलाज किसी एनजीओ की तरफ से नहीं था। अगर छोटा मोटा हुआ होगा तो मुझे नहीं मालूम, एक आध एनजीओ शायद काम करती थी। विश्व हिंदू परिषद जो पत्थर तराशी, पत्थर निकालने का काम कर रही थी, वो भी इस तरफ ध्यान नहीं दे रहा था। तो मैंने एक स्टोरी की और स्टोरी की पीटीसी यानी आखिरी में पीस टू the camera जो करते हैं, मैंने उसमें ये कहा क्या विडंबना है, ram mandir के लिए पत्थर निकाल रहे हैं और 40 के होते होते राम को प्यारे हो रहे हैं। इस पीटीसी को Doordarshan ने मंजूर नहीं किया, कहा कि नहीं ये पीटीसी नहीं जाएगी, इसको काट दिया जाए। हमारे संपादक एसपी सिंह, सुरेंद्र प्रताप सिंह हुआ करते थे, आपको ध्यान होगा, जो आज तक कार्यक्रम की एंकरिंग भी करते थे, वो अड़ गए। वो 2 दिन Doordarshan के केंद्र गए, वहाँ के अधिकारियों को समझाया और तब जाके इस पीटीसी का इस्तेमाल हो पाया था। खैर, ये सिलसिला किस्सा मैंने आपको बताया। तो 1995 में फिर इतना पत्थर इकट्ठा हो गया बंसी पहाड़पुर से कि अब और कार्यशालाएं खोलने की जरूरत पड़ी, क्योंकि पत्थर तराशी के काम को तेज करना था। विश्व हिंदू परिषद को लगा कि 1992 में विवादित ढांचा ढहने के बाद कोर्ट का फैसला जल्द आ जाएगा और जो उनके पक्ष में आएगा। खैर, वो सिलसिला तो लंबा चला, वो आप सब जानते हैं, वो अलग कहानी है। लेकिन ये पत्थर कहाँ भेजा गया फिर पत्थर तराशी के लिए? ये भी राजस्थान कनेक्शन। राजस्थान का सिरोही जिले में पिंडवाड़ा नाम का एक कस्बा है, वहां ये पत्थर भेजा गया। पिंडवाड़ा माउंट आबू आप जाते हैं, आबू रोड उससे थोड़ा पहले पिंडवाड़ा एक छोटा सा कस्बा आता है। वहां के जो कारीगर हैं, इतने हुनरमंद कारीगर हैं, पूरी दुनिया भर में पत्थर तराशने का काम के लिए जाने जाते हैं। 1995 में ये कार्यशाला शुरू हुई थी, मैं वहां गया था 1996 में, बंसी पहाड़पुर गया था मैं 1995 में पहली बार। उसके बाद लगातार गया, कुछ दिन पहले भी गया। इसी तरह पिंडवाड़ा भी कुछ दिन पहले जाना पड़ा। वहाँ बड़े बड़े पत्थर थे, 3 कार्यशालाएं थी, एक भरत शिल्पकला केंद्र, एक महादेव शिल्पकला केंद्र, एक सोमपुरा टेम्पल इंडस्ट्री। ये सोमपुरा टेम्पल इंडस्ट्री वाले जो हैं, सोमपुरा वाले, ये वही हैं चंद्रकांत सोमपुरा से जुड़े हुए, जिन्होंने ram mandir का मॉडल तैयार किया है। एक ही खानदान के लोग हैं हम कह सकते हैं, और सदियों से ये मंदिर निर्माण के काम में लगे हुए हैं। छैनी हथौड़ा अगर ये लोग चलाएं किसी मंदिर में तो वो माना जाता है कि शुभ हो गया। वैसे पूरी दुनिया भर में कहीं कोई हिंदू धर्म का मंदिर बने, कोई जैन धर्म बने का मंदिर बने, कोई अक्षरधाम स्वामीनारायण जी का मंदिर बने और उसमें पिंडवाड़ा के कारीगरों की भूमिका नहीं हो, ऐसा कहा नहीं जा, ऐसा बिल्कुल हो नहीं सकता। आदिवासी हैं, दलित हैं, गरीब हैं, करीब 10,000 12,000 की संख्या है, हालांकि अब धीरे धीरे कम होती जा रही है, लेकिन इतने हुनरमंद हैं कि कोई बेल्जियम में 2 साल के लिए काम कर चुका, कोई शिकागो में जाके ram mandir माफ़ कीजिएगा, मंदिर, हिंदू मंदिर के निर्माण में काम कर चुका, कोई टोरंटो जा चुका, कोई सूरीनाम जा चुका, कोई मॉरिशस जा चुका, कुछ तो वहाँ जाकर बस गए, कुछ बर्मिंघम, इंग्लैंड, लंदन में भी कुछ लोग काम कर चुके जाके वहाँ पर। तो इतने हुनरमंद कारीगर हैं। कुछ कारीगरों से मेरी मुलाकात भी इस दौरान होती रही, विश्व हिंदू परिषद के स्थानीय नेताओं से भी इस दौरान बात होती रही। तब उन्होंने कहा था कि 8 करोड़ के आसपास हमारे पास चंदा इकट्ठा हो गया है, लिहाजा अब भुगतान में कारीगर ने रखने में कोई दिक्कत नहीं आ रही है। एक वक्त तो था जब पिंडवाड़ा में 700 से लेकर 800 कारीगर एक साथ काम कर रहे थे, लेकिन वहाँ भी कारीगरों में सिलिकोसिस की बीमारी है। अभी राजस्थान सरकार की 2019 मार्च की एक रिपोर्ट आई है जिसमें कहा गया है कि पिंडवाड़ा में जो रजिस्टर्ड कारीगर हैं उन रजिस्टर्ड कारीगरों में 30% सिलिकोसिस बीमारी के शिकार हैं, यानी हर 10 में से 3 सिलिकोसिस के शिकार हैं। हालांकि अब मशीनों का, ड्रिलिंग मशीनों का, ग्राइंडर का, कटर जैसी मशीनों का इस्तेमाल होता है जिसमें धुआं और ज़्यादा, कण और जिसको सिलिका पार्टिकल्स कहते हैं वो और ज़्यादा उठते हैं, तो उससे और ज़्यादा नुकसान होता है। कंट्रोलिंग CMC एक मशीन आ गई है, तो उसके माध्यम से वो फीड कर देते हैं और वो अपने आप तराशी का काम करती है, लेकिन वो मोटा मोटा काम कर पाती है, महीन जो पत्थर तराशी है वो नहीं हो पाती। मैं आपको थोड़ी एक दो दिलचस्प बातें बताऊं कि ये जो खंबे हैं ये 16.5 फीट और 14.5 फीट के हैं। एक एक खंबे में अलग बहुत खास डिज़ाइन है, 5 या 6 तरह के फूल हैं, आपने देखा होगा गौर से, उसमें मोर बने हुए हैं और चारों तरफ उसका डिज़ाइन एक जैसा है। और एक पिलर तैयार करने में 3 महीने, 4 महीने, 5 महीने तक कारीगरों को लगते हैं। मैंने तो अपनी आंख से देखा कि 16 फीट का एक पिलर है जिसके ऊपर उकड़ू बैठे हुए 1 2 3, कम से कम 3 कारीगर हैं और तीनों काम कर रहे हैं। एक कार्यशाला तो ऐसी थी जो पिंडवाड़ा के पास कोरजा शायद गांव का नाम था, कोरजा गांव में पेड़ के नीचे चल रही थी। जब मैं गया तो हल्की हल्की बूंदाबांदी हो रही थी, तिरपाल ऊपर टंगा हुआ था और तिरपाल के नीचे बेचारे गरीब खानन कारीगर जो हैं, आदिवासी हैं, दलित हैं, उनके पास और कोई रोज़गार का साधन नहीं है, वो छैना हथौड़ा लेकर काम कर रहे थे। सबको उस समय याद आ रहा था कि कुछ, जब मैं गया था 96 में तो एक साल पहले ही अशोक सिंघल आए थे, चंपत राय जो अभी भी सक्रिय हैं वो आए थे, प्रवीण तोगड़िया भी उस समय आते रहते थे, गिरिराज किशोर आए थे, तो कैसे उन्होंने फीता काट कर उद्घाटन किया था। तो वहाँ के लोगों का ये भी कहना था, विश्व हिंदू परिषद के स्थानीय नेताओं का, कि जब बंसी पहाड़पुर का पत्थर अयोध्या जाता था लेकिन वहाँ पे मुलायम सिंह या अखिलेश यादव की सरकार होती थी तो पत्थर रोक दिया जाता था। ये भी कहते हैं कि अयोध्या में जब पिंडवाड़ा से तराशा हुआ पत्थर भेजा गया तब केंद्र सरकार ने, नरसिम्हा राव की सरकार थी, पत्थर की निकासी पर रोक लगाई। लेकिन राजस्थान में जब जब अशोक गहलोत तीसरी बार मुख्यमंत्री बने हैं, जब जब वो मुख्यमंत्री बने तब तक उनकी तरफ से पत्थर निकासी के काम में कोई रुकावट नहीं पैदा की गई, ऐसा भी लोगों ने कहा। हालांकि उनका कहना था कि बीजेपी सरकार में थोड़ी आसानी हो जाती थी पत्थर भेजने में और पत्थर को बंसी पहाड़पुर से पिंडवाड़ा तक और पिंडवाड़ा से अयोध्या तक भिजवाने के लिए।
कुल मिलाकर कारीगरों से बात करो, दोनों जगह खनन मजदूरों से बात करो, वीएचपी के स्थानीय नेताओं से बात करो या जो कार्यशाला के मालिक है उनसे बात करो, तो सबका यही कहना है कि एक बड़ा सपना साकार हो रहा है। सबको का ये भी कहना है कि राम राज्य देश में स्थापित होना चाहिए। वैसे इस पे दिलचस्प कहानी ये है कि 1991 में जब लोकसभा चुनाव की शुरुआत राजीव गांधी ने चुनाव प्रचार की शुरुआत की थी तो अयोध्या से की थी। उसी अयोध्या से जहां उन्होंने 1986 में ताला खुलवाया था और 1989 में शिलान्यास करवाया था। लगा था कि कांग्रेस इस मुद्दे को उठा के ले जाएगी, लेकिन कांग्रेस पिछड़ गई। राजीव गांधी ने ये तब कहा था कि देश में राम राज्य लाने के लिए अब वो कांग्रेस की सरकार बनाने के लिए देश भर में निकल रहे हैं। आप जानते हैं उसके बाद उनकी लिट्टे के कार्यकर्ताओं ने हत्या कर दी गई थी, हत्या कर दी थी श्री पेरम्बदूर में, चेन्नई के पास जो इलाका है। और कैसे फिर विश्व हिंदू परिषद और राम रथ यात्रा और आडवाणी जी और ये सब कैसे मामले को ले उड़े थे। अब देखना ये दिलचस्प रहेगा। आगे भी मैं आपको किस्तों में सुनाता जाऊंगा कुछ और दिलचस्प किस्से, लेकिन अब देखना दिलचस्प रहेगा कि ram mandir का निर्माण क्या विधानसभा चुनाव यूपी के 2022 के पहले होता है या नहीं, या कोई चांस भी ऐसा बनता है या नहीं, और उसका कितना फायदा बीजेपी को होता है।
ABP news आपको रखे आगे।